हाव रूफीक्स वान प्लस नाइन प्रो कैमरा ब्लेक स्क्रीन एंड नोट ओपिनिंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराज यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है आपने वान प्लास क दिवाइस में केमरा ब्लेक स्क्रीन एंड नोट ऑपिनिंग प्रॉब्लम सौल्फ कैसे कर सकती है तो दोस्तों अगर आपका जो कैमरा है वह सिर्फ और सिर्फ ब्लेक हो रहा है और साधी साथ ऑपे नियो पा रहा है तो कैसे आपको सौल्फ करना है यहीं मैं आपको इस वी वीडियो जो है पूरा देखना होगा शुरू से लेकिया अंतक जितना भी सौलूशन है स्टेब बाइस्टेब प्रोसेस प्रोसेस आपको फॉलो करना है उसके बाद आपका प्रॉब्लेम सौल्फ हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक् जुरू करते हैं सबसे पहले मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखे अगर फिक्स होते ठीक है अगर नहीं होते तो जाएए आपने मोबाइल के सेटिंग पर उसके बाद आपको इस तरह के का इंटरफेस मिलेगा नेक्स्ट में आपको जाना है एपस एंड नोडिफिकेशन जैसे होके करेगा आपको बेग करना है मेक्शूर सारे परमिशन इनेवल रहे उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करके चेक करके देखें अगर आपने केमरा वगेर ऑपन कर रखाए तो रिसेंट बटन पे क्लिक किजिए और क्लियर और पे क्लिक कर दीजिए ठीक है तो अगर इसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्फ नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करके देखें उसके लिए पाउर बटन को प्रेसन हॉल करके रखना है पाउर आफ के स्वीच को दो सेगन क्लिक करके रखना है और ऑके कर देना है जैस अगर आपका problem solve नहीं होते तो दोस्तों आपको जाना है setting उसके बाद आपको जाना है system पर और software को update कर देना है जैसी दोस्तों आपका software update होगा आपका problem भी fix हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने camera black screen and not opening problem solve कर सकते हैं तो यह था दोस्तों आपका solution उमीद करते हैं आपको video पसने होगा आज के लिए बस इतना ही thanks for watching